Hello students, this is मिनाक्षे सिंग, पिछले कुस दिनों से हमने वीडियो नहीं आप लोग को दिखा पा रहे थे, कुछ नेटवर की शू था, और अब हम लोग वापस 12 का पार्टनर्शिप फर्म पढ़ रहे थे, और मुस्ट बे भी हमारा पहला जो फर्डामेंटल चाप्टर था, वो ही है, और एक ही टॉपिक उसका सेस रह गया था, तो एक बार हम लोग रिमाइंड हो लेते हैं, जैसे पार्टनर्शिप का जो फर्डामेंटल उसको बहुत सारे बुक में बेसिक कॉसेप भी लिखते हैं, कहीं पार्टनर्शिप फर्डामेंटल अकाउंटिंग ट्रेट्मे हैं, लेकिन आपके पूरे पार्टनर्शिप सिलेवस को यह चाप्टर कम्प्लीट करता है, यानि हर एक टॉपिक, आगे के टॉपिक के लिए क्या होगा, यह कनेक्टेड होता है, तो जैसे हम लोग सबसे पहले क्या पढ़े, मीनिंग, नेचर, एंड कैरेक्टरिस्टिक्स of partnership firm, partnership did पढ़े हम लोग, absence of partnership did पढ़े, contents of partnership did पढ़े, partners capital account के fixed capital or fluctuating capital account के बारे में जाने, फिर हम लोग बहुत सारे provision को जाने, जिसमें 13 ABCD था, जो बहुत important है आपका, उसके बाद हम लोग fixed or fluctuating के बीच के difference को जाने, उसके बाद हम लोग guarantee or profit जाने, interest on capital निकालना जाने, interest on drawing से related सारे rules से जाने, और कुछ item जैसे interest on loan और rent ये दो item है, जिसको हम लोग PL account प्रांसफर करते हैं, वो जाने, और PL appropriation account को हम लोग अच्छे से पढ़ चुके हैं, तो अब हमारा इस fundamental chapter का last topic बचा है, जिसका नाम में देखिये हैं, past adjustment, basically ये एक छोटा topic है, लेकि इस topic से हम लोग admission जब हम लोग शुरूर करेंगे partnership में, तो वहां से basically इसकी जोरत पड़ेगी, तो चुकि इस basic है, हम लोग थोड़ा बहुत इसके बारे में जान सकते हैं, ये topic के पीछे क्या बात है, past, past यानी बीता हुआ, तो बीता हुआ adjustment से हमारे calendar को क्या फर कारण बस बहुल चुक से क्या होता है, कुछ mistakes हो जाते हैं, तो जैसे mistakes होना, जैसे profit देना था, कुछ और ratio में, दे दीए दूसरे ratio में, और किसी कारण बस interest on capital चार्ज करना भूल गया है, interest on drawing चार्ज करना भूल गया है, salary देना भूल गया है, commission देना भूल गया है, ये कारा account close होता है, तो हमें पता चली जाता है, जो हमने क्या-क्या गलतिया की है, तो ये past adjustment, just like आपका error है, जिसको हमको rectify करना है, यानि कि इस error की पहचान हो गई, इसी दीएस का नाम क्या कहलाया, past adjustment, further अब है, next topic है, how to correct past error, यानि अब तो error का पता चल गया, वह आपके सवाल से पता चल जाएगा, जो देना था, अब हमना नहीं दे पाई, अब हम इसको कैसे ठीक करेंगे, तो ठीक करने का मतलग यह नहीं है, जो हम फिर से सब चीज को recover करें, ऐसा कुछ नहीं करना है, तो इसमें 1932 Act में क्या किया, 2008 में जो revise poster निकाला, उसमें उन्होंने क्या किया, पाई टेलर को समझाने के लिए दो मेथट बना दे, एक आप PR Appropriation अकाउंट से उसको ठीक कर सकते हैं, और दूसरा आपका single entry, इसको adjustment entry भी कहते हैं, तो पहला नमर जो PR Appropriation है, तो PR Appropriation आपको बनाना हम सिखा चुके हैं, PR Appropriation nominal के तरह काम करता है, और जब तक firm को profit नहीं हो तो याई कि PR Appropriation के द्वारा हम लोग क्या करेंगे, इस चीच को stop करेंगे, इसमें क्या करेंगे हम लोग, अगर जो गलती से हमारा profit distribute हुआ है, उसको पहले बात देंगे, और उसके बाद जो हमारा adjustment छुट गया है, या error हो गया है, या mistake हो गया है, या जिसको हम लोगों ने पूल गया है, उसको हम लोग excite कर लेंगे, तो जैसे expense है, expense debit होता है, और जितना भी income और profit है, वो credit होता है, लेकि जब हम लोग खीक करेंगे, तो just like हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे कौन access हो रहा है, कौन कम हो रहा है, तो debit credit उसके अनुसार हम काम करेंगे, और जो हमारा पुराना दलती है, उसको एक तरफ रखेंगे, और जो हमारा नया चुटाओगा adjustment है, उसको हम लोग solve करेंगे, और दोनों के बीच के difference को हम लोग क्या करेंगे, फिर से उस नई ratio में, यानि given ratio में बाटेंगे, और उसको हम लोग PL appropriation में transfer करेंगे, अगर profit होगा, तो PL appropriation account debit to partners capital account, और अगर loss होगा, तो partners capital account debit to PL appropriation account, तो देखा जाए, तो वही सारा journal है, आपको अलग से कोई journal लिखने की ज़रत नहीं है, बस आपको दोनों के बीच का difference, यानि कि mistake से पहने, यानि past में हमने क्या किया और present में हमारा क्या होना चाहिए, इस दोनों के बीच का difference निकालना है, और difference में अगर access हो गया, तो वह debit हो गया, और अगर कम हो गया, तो वह credit हो गया, और debit हो तो profit हो गया, और credit हो गया, तो loss हो गया, तो उस profit loss को हम PL appropriation में दिखाएंगे, ठीक है, आप illustration देखेंगे, आपको इस topics are related, दो तीन आपके book में हैं, आप उसको देखके समझने का को करेंगे, अगर फर्दर आपको समझ में नहीं आएगी, तो आप हमसे comment करके पूछेगा, हम फिर से किसी practical को बताएंगे, उसके बाद आपका दूसरा method है single entry, single entry में क्या है, आपको working note करना है, और बस एक entry आपको जवाब में डालना है, मुष्ट वेबली यह वाला method यह आप है, तो single entry में rule ही बना है, पहले आप क्या करेंगे, wrong entry को लिखेंगे, क्या entry लिखेंगे, wrong entry को आप लिखेंगे, फिर आप क्या करेंगे, right entry को लिखेंगे, और wrong और right के बीच के difference को आप लिखेंगे, देखेंगे, बहुत easy है, at first wrong entry आप बनाएंगे, उसके बाद right entry, entry का मतल जर्मल नहीं है, इंट्री का मतलब है, आप calculation करें, तो wrong जैसे 1 lakh profit है, उसका ratio 3 is to 2 is to 1, आप wrong हो गया, लेकिन इसका rear क्या है, 1 is to 1 is to 1, तो यह क्या हो गया, राइट हो गया, अब 3 to 1 में बाटेंगे 1 lakh को, और 111 में बाटेंगे 1 lakh को, अब दोरों के बीच का difference लिए, यह जो difference आएगा, इस difference में जो excess होगा, वो debit हो जाएगा, और जो कम होगा, वो credit हो जाएगा, इस का journal बहुत easy होता है, देखिए, यह हम लिख रहे हैं, partners, capital account debit, two partners, capital, current या capital account, आप current account भी लिख सकते हैं, अब जदा ध्यान देंगे, तो जो debit है, वो ही credit है, यानि कुछ भी अलग से निखने की ज़ूर्ट नहीं है, बस आपको ध्यान क्या लखना है, difference में जो excess हो गया, वो debit हो जाएगा, difference में जो लेस हो गया हूँ आपका क्रेडिट हो जाए क्यों क्रेडिट होगा क्योंकि जिसके अकाउंट में ज्यादा पैसा चला गया है उसके अकाउंट से डबिटेड होगा यानि निकलेगा और जिसके डिफरेंस में लेस हुआ है उसके अकाउंट में हमको पैसा को देना पड़ेग एलब इंट्री करते हैं और फिर रॉंग इंट्री करते हैं तो आपके ऊपर डिपेंट करता है आप ऐसा नहीं किसी प्रैक्टिकल में आप पहले रॉंग राइड करें और किसी में राइड रॉंग करें आप कोई एक स्टेफ पर काम करेंगे, अब वहत सारे हैं बट आप यहां पर फिर उल्टा काम करेगा, उल्टा क्या करेगा, जो एक्सेस होगा वो क्रेडिट होगा और जो लेस होगा वो डबिट होगा, तो चुकि पास्ट एज़ेस्टमेंट है, तो पहने रॉंग इंट्री होना चाहिए, मत्तब अर जे नॉर्मर हम से हम देखें, तो और दोनों के बीच के डिफेंस कोन क्या करेंगे, जो जादा है उसके अकाउंट से निकाल लेंगे, और इसके अकाउंट में कम है, उसमें हम सेंड कर देंगे, तो इस तरह के से हम सिंगल इंट्रे से काम करेंगे, तो पास्ट एज़ेस्टमेंट एक थोरो है इस चैप्टर देखें और अगर इसके बाप दूद भी आपको practical में problem अगर हो रही होगी तो आप comment करके पूछेएगा हम उसका answer आपको send कर देगे I hope आपको अच्छा लगा होगा, thank you, thank you so much